बीजेपी की नेता रही नुपूर सर्मा ने एक बिवादिद बयान दिया था पैगंबर मुहम्मद साफ के बारे में एक की बीजेपी डिबेट के दौरान जैसा की उन्होंने बयान दिया और जिसके बाद उनको पार्टी से निकाल दिया गया लेकिन उसके बाद सुक्रवार को जुमे की नमाज होती है और उस समय जैसे ही नमाज खतम होती है दंगाई आते हैं और भारत के खासकर उत्तर भारत के कोने कोने में दंगा करने लगते हैं और पथराओ करने लगते हैं सवाल ये है अगर ये उनका सुक्रवार का दिन पवित्र दिन होता है प्रार्थरा का दिन होता है इस दिन हिंसा करने की जरूरत या किसी भी दिन किसी बयान के जरिये हिंसा करने की दंगा करने की जरूरत ही क्या है अगर वो कानोन के दायरे में गलत भी है बयान तो उस पे दंगा क्यों करना चाहिए ये दंगाई जो थे जिस तरीके से पुलिस पे पत्राव कर रहे थे अगर ये पुलिस ना होती तो ये दंगाई सायद रहते भी ना क्योंकि दंगाई जिस तरह से दंगा कर रहे थे पुलिस उनकी भी सुरक्षा करती है क्योंकि वो भी भारत के नागरिक माने जाते हैं और नागरिकता इस तरह दी जा रही है कि वे लगातार पुलिस पे पत्थराव कर रहे हैं और कई जगा ऐसा हुआ कि जहाँ पे पुलिस की टुकडी देखी इन दंगाईयों ने वहाँ पर पत्थराव किया और पुलिस को कई बार पीछे हटना पड़ा चाहे हात्रत हो चाहे इलहाबाद हो चाहे जासी हो चाहे उस्तरपरदेश का कोई भी लाका हो वहाँ पर दंगा हुआ और पुलिस वहाँ पे जब महजूद रही तो वहाँ पे उन पे पत्थर ठेके गए यह जो पथर फेके जा रहे हैं इतनी हिम्मत दंगाईओं को कहां से मिल रही है, यह सवाल जरूर बनता है यह जो दंगा कर रहे हैं, इनका मनोबल इतना कहां बढ़ा हुआ है, ना तो सम्दान का डर है, दो कानून का डर है और ना ही किसी और चीज़ का कहीं न कहीं इनके पीछे बड़ा हाथ है और इनको कहीं न कहीं बहलाय जा रहा है क्योंकि वीडियो में आप ताप देख सकते हैं ऐसे कई वाइरल वीडियो है जिसमें 15-17 साल के बच्चे पथर फेक रहे हैं उनको ये भी पता नहीं है उनका केरियर इन दंगाईयों के पीछे जो साजी थी उन्होंने इनका केरियर बरबाद कर दिया है क्योंकि ये पथर जब फेक रहे हैं तो इनके खिलाफ एफाईयार भी होंगे पकड़े भी जाएंगे और पुलिस इनकी कुटाई भी करेगी क्योंकि दंगा करना कहीं न कहीं किसी भी धर्म में किसी भी तरीके से सही नहीं है ये पूरी तरह सरासर गलत है और तब जब कोई बयान दिया जाए और उसके बाद उस पर कारवाई भी हुई बीजेपी ने अपने नेता को दोनों नवीन जिंदल और नुपुर सरमा को दोनों को पार्टी से निसकासित कर दिया उसके बाद धीरे धीरे समय बीटता है और दंगा एक संगखित तरीके से होता है क्योंकि सुक्रवार का दिन ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी कि सब इकठा इसका भी से होगा और आप इस बारे में क्या रखते हैं कमेंट करिए और हमारे खेलनिती चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद